हेलो दोस्तों, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा सर्दियों के दिनों में हमारे रूफ सेट टीन चादर के नीचे मॉइस्चर आ जाता है, पानी टपकना शुरू हो जाता है। क्या कारण है, ये मॉइस्चर क्यों आता है और इसका हम समाधान कैसे करेंगे, इसका उपाय क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम आपके साथ खुल के बात करने वाले हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है जो अपने घर के ऊपर टिन शेड लगवा चुके हैं और उनके लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है जो लगवाने के बारे में प्लान बना रहे हैं। इन फ्यूचर उनको कोई प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें, इसमें हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो साथियों नमस्कार, मेरा नाम है अमन और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Tata fabricator Aman. मैं हिमाचल प्रदेश जिला हमीरपुर से हूँ। आपको पूरी जानकारी दूंगा सर्दियों के दिनों में हमारी टिन शेड के नीचे पानी क्यों टपकता है, क्या कारण है, क्या हमारी शीट जो है वो पतली होने के कारण उसमें मॉइस्चर जल्दी आ जाता है और इसका हम कैसे समाधान करें। बहुत सारे सवाल हैं, अगर आपके मन में कोई डाउट रहेगा तो आप लोग कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं, हम लोगों ने जो प्रोफाइल शीट अपने घर के ऊपर इंस्टॉल की होती है उसमें से अक्सर सर्दियों के दिनों में पानी टपकना शुरू हो जाता है। कारण ये होता है कि हमारी जो रूफ से टीन होती है गाइस, प्रोफाइल शीट जो होती है वो पतली होने के कारण एकदम ठंडी हो जाती है। इसकी वजह से हमारी रूफ शेड के नीचे मॉइस्चर आना शुरू हो जाता है। इसकी रोकथाम के लिए आप लोग जब हम प्रोफाइल शीट इंस्टॉल करते हैं, जैसे कोई फैब्रिकेटर काम करता है या मालिक फैब्रिकेटर से काम करवाता है, तो ध्यान में रखना है जो स्लोप रखी जाएगी, स्लोट रखी जाएगी, वो 10 फीट में कम से कम 15 इंच की स्लोप रखनी है आप लोगों ने, इससे कम स्लोप नहीं रखनी है, नहीं तो जो मॉइस्चर होगा वो जगह जगह पे गिरना शुरू हो जाएगा और आप लोग सोचेंगे कि आपकी सीट खराब हो गई। तो गाइस जितना स्लोट आप रखेंगे उसी अकॉर्डिंग जो पानी होगा मॉइस्चर का वो एक एंड पॉइंट पे चला जाएगा और नीचे जाके गिरेगा। अगर आपकी स्लोट कम होगी, स्लोप कम होगी तो पानी जगह जगह पे गिरेगा। जहाँ पे हमारे परलिन लगे होते हैं शीट के लिए, जो गज लगाए होते हैं, उसी पॉइंट पे गज के शर्त में पानी टपकना शुरू हो जाता है, कारण स्लोप कम रखी जाती है। तो गाइस अगर आप लोगों ने शेड बनाया है, घर के ऊपर छत लगाई है, अगर आप लोगों ने अभी तक सीलिंग नहीं करवाई है तो उसकी यही वजह है कि आप लोगों के जो टिन शेड है उसके नीचे मॉइस्चर आ जाता है। अगर आप लोग फॉल सीलिंग करवा लेंगे तो उससे आपका जो मॉइस्चर है वो 80% कम हो जाएगा। अगर आप लोग फॉल सीलिंग करवाते हैं तो उससे पहले आप लोगों ने ध्यान रखना है, एक थर्माकोल की शीट आती है 18 इंच उसकी चौड़ाई होती है और लंबाई उसकी 42 इंच होती है। तो गाइस इसको सिलिकॉन की सहायता से आप लोग अपनी जो प्रोफ़ाइल सीट है उसके साथ लगा देंगे, चिपका देंगे तो जो मॉइस्चर है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा और आपकी जो रूफ का है, अंदर का कमरा है, वो भी ठंडा हो जाएगा और साउंड भी बिल्कुल कम आएगी और मॉइस्चर भी आना बंद हो जाएगा। अगर आप लोग बिल्कुल पैक कर देते हैं अपनी रूफ को, जो अंदर का भाग है प्रोफ़ाइल सीट के साथ आप लोग थर्माकोल की सीट को लगा देते हैं प्रॉपर तरीके से, तो बिल्कुल भी एक पैसे का भी आपके टीन सेट के नीचे मॉइस्चर नहीं आएगा गाइस, ये मेरी फुल गारंटी है। और जिन भाइयों ने पशुशाला के लिए टीन सेट डाला हुआ है और वहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा अक्सर पानी टपकता है तो परेशानी आ जाती है। मालिक सोचता है कि हमने इतना पैसा खर्च किया और पानी टपक रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर दबाना और चैनल को और लोगों से भी सब्सक्राइब करवाना, वीडियो को शेयर करना अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो। तो गाइस जिन भाइयों ने पशुशाला के लिए या पोल्ट्री फार्म के लिए टीन सेट लगाए हैं तो उनके लिए एक ही उपाय है, आप लोग या तो बोरियाँ रख लें ऊपर या ऊपर पराली होती है एक, उसको रख लें। उसको रखने से भी आपकी जो टीन है वो ठंडी नहीं होगी और ठंडी ना होने के कारण मॉइस्चर भी नहीं आएगा नीचे की तरफ को। तो आप लोग ये उपाय कर सकते हैं, टीन सेट के ऊपर पराली रख सकते हैं। पराली आप लोग समझ गए होंगे मैं किस चीज़ को बोल रहा हूँ, तो वो रख सकते हैं या आप लोग बोरियाँ रख सकते हैं, उनसे भी आपकी जो टीन सेट है वो ठंडी नहीं होगी ज़्यादा और मॉइस्चर नहीं आएगा, पानी नहीं टपकेगा, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और आप लोगों ने ध्यान रखना है, स्लोप 20 फीट में कम से कम 4 फीट की स्लोप रखनी है आप लोगों ने, तभी आपकी जो रूफ है वो सेफ होगी और आपकी रूफ के अंदर मॉइस्चर नहीं आएगा। गाइस अब बात करते हैं न्यू construction वर्क की, रूफिंग वर्क की। जब हम प्लान बनाते हैं अपने घर के ऊपर रूफ लगाने का, तो गाइस हम लोग यही दिमाग में बात रखते हैं, जो हम पैसा खर्च रहे हैं बाद में हमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो, एक बार ही हमारा जो काम है वो सही हो जाए, क्योंकि बार बार पैसा खर्चने से आपको भी बड़ी परेशानी होती है और लेबर आपको चार्ज ज़्यादा देना पड़ता है। अगर आप लोग अपने घर के ऊपर रूफ शेड लगा रहे हैं या कार पार्किंग शेड बनवा रहे हैं तो उसके लिए आप लोग टाटा ड्यूराशाइन कंपनी की three layer protection sheet install करवा सकते हैं। तो तो गाइस जैसा कि आपको मैंने बताया, जो लोग तो गाइज़ आप लोग न्यू construction वर्क करवा रहे हैं, रूफिंग काम करवा रहे हैं, कार पार्किंग शेड के लिए प्लान बना रहे हैं, घर के ऊपर रूफ बनवा रहे हैं, उसके लिए आपको मैं गाइड करूँगा कि आप लोग इस समस्या से सामना ना करना चाहते हैं, मॉइस्चर की प्रॉब्लम से सामना ना करना चाहते हैं, तो अपने घर के ऊपर टाटा ड्यूरेशन कंपनी की इंसुलेशन कूल शील्ड सीट का इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे आपको थ्री लेयर प्रोटेक्शन भी मिलेगी और आपके रूफ के अंदर मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये मॉइस्चर को ऑब्जर्व कर लेती है शीट ये वाली, और लुक वाइज भी आपको देखने में अच्छी लगेगी। तो गाइज आप लोग इसे अपने घर के ऊपर इंस्टॉल करवा सकते हैं और आप लोग देख सकते हैं ये प्रोफाइल सीट जो है वो थ्री लेयर प्रोटेक्शन में आती है। आपको मार्केट में हर साइज़ में आपको ये मिल जाएगी। आप लोग टाटा ड्यूरेशन आशियाना डॉट कॉम के ऊपर भी आप इसे ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो गाइज़ अगर आप लोगों के मन में अभी भी कोई भी शंका है, डॉट रह गया है कोई भी, तो आप लोग हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है seven zero one eight one seven eight seven four zero. इस मोबाइल नंबर के ऊपर आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, जिन भाइयों को जानकारी चाहिए और कहाँ से आप लोग सीट खरीद रहे हैं, हिमाचल प्रदेश से हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप दिल्ली नियर बाय दिल्ली के हैं तो भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको हम सीट अवेलेबल करवा देंगे। या आप उत्तराखंड से साइड से हैं तब भी आपको सीट मिल जाएगी। तो भाइयों, जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया, मॉइस्चर की जो प्रॉब्लम है वो ऑटोमेटिक है, वो तो आनी ही आनी है, चाहे आप लोग कुछ भी कर लो, बट इसका समाधान यही है कि आप लोग जब तक फॉल सीलिंग नहीं करेंगे तब तक इसका समाधान बिल्कुल भी नहीं है। और ध्यान रखना है आप लोगों ने, रूफ जो लगेगी आपकी शेड बनेगा उसकी स्लोप अच्छी रखनी है, ताकि जो मॉइस्चर का पानी है वो एक जगह से एंड पॉइंट तक आसानी से चला जाए, बीच में ना गिरे। और दोस्तों, जितने भी स्क्रू लगाने हैं आपने सीट के ऊपर, सारे गोले के ऊपर लगाने हैं, बीच वाले भाग में बिल्कुल भी नहीं लगाने हैं, नहीं तो आप लोगों को समस्या हो जाएगी और पानी टपकना शुरू हो जाएगा। तो जैसा मैंने आपको बताया है, Tata insulation cool shield sheet होती है टाटा ड्यूरेशन कंपनी की। सिक्स एम एम थिकनेस का नीचे सिल्वर फॉल और इंसुलेशन लगा होता है, वर्ल्ड क्लास इंसुलेशन लगा होता है। ये सीट जो है वो सर्दियों में गर्म होती है और गर्मियों में रूम को ठंडा रखती है, टेम्परेचर मेंटेन करती है, ऑब्जर्व कर लेती है हीट को और मॉइस्चर को नीचे नहीं आने देती है। तो आप लोग इंस्टॉल करवा सकते हैं अच्छे से।
और गाइस, अगर आप लोगों के मन में अभी भी कोई भी शंका रह गई हो तो आप लोग हमारे साथ साझा कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आप लोगों ने कार पार्किंग शेड ओपन बनाया है, तब तो आपके रूफ शेड के नीचे मॉइस्चर आना ही आना है। बस उसका एक ही इलाज है, आप लोग अपने जो रूफ बनाई है या शेड डाला है उसकी ढलान अच्छे से दें, तभी आपकी इस समस्या से समाधान हो सकता है। तो गाइस, हमने एक वीडियो पहले भी इसी विषय के बारे में अपने YouTube channel के ऊपर डाला हुआ है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो कृपया करके जाके देख सकते हैं। और कहाँ से आप हमारे यह वीडियो देख रहे हैं, कमेंट में अपना नाम और ज़िले का नाम ज़रूर लिखें, कहाँ से आप लोग हमारा यह वीडियो देख रहे हैं और आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी। अगर आप संतुष्ट हुए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आप लोगों तक हमारे और वीडियो भी आ सकें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। गाइस, अगर आपको चाह लगता है कि हम आपके लिए कोई और टॉपिक पे वीडियो बनाएं तो आप लोग कमेंट करें। जिन जिन भाइयों को वीडियोस चाहिए किसी टॉपिक के ऊपर रूफ fabrication वर्क से संबंधित, तो वो लोग कमेंट कर सकते हैं। हम उन्हीं टॉपिक के ऊपर वीडियोस बनाएंगे आपके लिए, जिसमें आपके लिए भरपूर जानकारी हो और आपको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े, परेशानी ना हो, घर बैठे आपको पूरी पूरी जानकारी मिल जाए। हमारी यही कोशिश रहती है दोस्तों कि आपकी पूरी की पूरी हेल्प की जाए। अगर हम आपके पास काम करने नहीं आ सकते हैं तो हमारा जो वीडियो रहेगा वो आपको बहुत काम आएगा। हमारे वीडियोस को दिखाकर आप लोग अपने घर के ऊपर काम करवा सकते हैं किसी अच्छे फैब्रिकेटर को बुला के। जिस किसी फैब्रिकेटर से आप लोगों ने काम करवाना है, पहले अच्छे से साइज लेके उससे ड्राइंग बना के मटेरियल एस्टिमेट निकालना है, उसके बाद आप लोगों ने घर का काम शुरू करवाना है। अगर आप नया construction करवा रहे हैं तो आरसीसी कॉलम के ऊपर ही अपने रूफ का निर्माण करें, नहीं तो आ, जो हमारा लोहे के कॉलम होते हैं उनके ऊपर बिल्कुल ना करें। आरसीसी कॉलम जो होता है वो स्थायी होता है, हम उसको मजबूत मानते हैं, और जो लोहे का कॉलम होता है वो नॉर्मली शेडों के लिए काम आता है। कार पार्किंग शेड हो गया, फैक्ट्री शेड हो गया, वहाँ पे यूज़ किया जाता है। तो आप लोगों ने ध्यान का रखना है, जो हम हिमाचली स्टाइल में रूफ बनाते हैं उसके लिए आरसीसी कॉलम ही बेस्ट है, इससे अच्छा कोई भी कॉलम नहीं है। तो दोस्तों, मिलते हैं आपके साथ बहुत ही जल्द एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल, जय भारत। हमेशा खुश रहें।